दोस्तो सिधात आनंद की aerial action film जिसका नाम है fighter जिसको सभी बहुत ही धेरो प्यार दे रही है सभी को ये film बहुत पसंद आ रही है non holiday के मौके पर ये film release हुई यानि this Thursday ये film release हुई या 25 जनवरी का वो दिन रहा जिस दन ये film release हुई और इस दन release होते ये film धमाद मचा रही है पहले दिन की अगर collection की बात करें तो फिल्म में पहले दिन ही 22,5 करोड का collection कर लिया और दूसरे दिन की collection की बात करें तो इस फिल्म में दूसरे दिन तकρίबर 39 करोड की collection को छू लिया और अगर हम तीसरी दिन की बात करें तो तीसरी दिन का collection भी तकरीबन सततर करोड के आसपास रहा तो कुल मिलाकर इस फिल्म में सो करोड के आकड़े को टच करते हुए आगे बढ़ चुकी है और अब अगर हम बात करें फिल्म की तो ये फिल्म जो है वो 250 करोड की बज़ट में बनी है और माना जुआ सकता है ये फिल्म जल्दी 250 करोड के कलेक्शन को भी चूलेगी और आगे निकल पड़ेगी वेल दोस्तो रितिक रोशन को सभी बहुत पसंद कर रहे है इस फिल्म में रितिक रोशन को आफ्टर सो लॉंग टाइम देखने का बिग ट्रीट और उसी के साथ दपिक अपादुकौन और रितिक रोशन की जोड़ी को डेरो प्यार मिल रहा है रितिक रोशन के साथ केट्रीना कैफ की जोड़ी को सभी ने बहुत पसंद किया था लेकिन अब जब आप रितिक रोशन के साथ दपिक अपादुकौन को इस फिल्म यानि पाइटर में देखेंगे तो आप मानेंगे कि ये दोनों कमाल कर रही है और इसे के साथ इस फिल्म में अनिल कपूर भी है और करन सिंग ग्रोवर भी जैसे अच्छे स्टार्स शामिल है और सभी ने अपने अपरे पाट को बहुत ही बहतरीन तरीके से निबाया है फिल्म बहतरी अलग तरीके की है aerial action film जिसे आप देखना चाहते हैं ये वो film है दोस्तों अगर हम aerial action film की बात करी तो अब तक वॉलिवुड में बहुत सारे आपने aerial action film में देख ली होंगी जैसे की तेज्वर जिसमें कंगर नावत का काम देखा पठान जिसमें शारु खान का काम देखा या फिर हम सल्मान खान की फिल्म की ही बात कर ले वो और जैसी फिल्म की बात कर लेते हैं लेकिन जिस तरह से रितिक रोशन की इस फिल्म ने धमाल दिखा जिस तरह से अलग तरीके से जो एक प्रॉपर एरियल अक्शन फिल्म अगर आप देखना चाहते हो अगर आप बॉलिवुज का प्रॉपर एरियल अक्शन फिल्म देखना चाहोगे तो यह फिल्म बहतरीन होगा आपके लिए साबित होगा यह और साथ ही आपको बता दे कि 25 जनवरी के दिन इस फिल्म को रिलीस किया गया था और ये टाइम बहतरीन साबित हुआ है फिल्मेकर्स के लिए भी और साथ ही सबसे अच्छी बहतरीन तरीके से अगर किसी चीज को दिखाया गया है इस फिल्म में तो वो है एरिल अक्षन और अगर आपने ये मिस नहीं करना है तो ये फिल्म जरूर देखेगा फुलान इस वीडियो में इतना ही बुझे दीजे का जो आज़त अपना ध्यान जरूर रखिएगा बाबाई एंड टेक के